हेलो एवरीवन, आज मैं बना रही हूँ chicken palak. बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनकर तैयार होती है chicken palak की। खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगती है। इसके लिए लिया है मैंने 700 ग्राम chicken. chicken को धोकर अच्छी तरह साफ़ कर लिया है। यही palak लिया है, palak को भी धोकर अच्छी तरह साफ़ कर लिया है और इसको कट कर लिया है। यहाँ लेंगे हम एक कप से थोड़ी कम दही ली है, इसमें डालेंगे मसाले। तो मसाले में ली है मैंने लाल मिर्च का पाउडर, धनिया का पाउडर और मोटा कुटा हुआ ज़ीरा, हल्दी का पाउडर, नमक लेंगे स्वाद के अनुसार। हरी सब्ज़ी के अंदर नमक थोड़ा कम लगता है तो उसी हिसाब से नमक लेंगे और सभी मसालों को दही के साथ अच्छी तरह मिक्स करके रख लेंगे। इस तरह मसाले दही के अंदर मिक्स करके डालेंगे तो मसाले बहुत अच्छी तरह फूल जाते हैं। यहाँ रखी है मैंने एक कढ़ाई रखी है, इसमें ऑयल डालेंगे। तो ऑयल डाला है मैंने आधा कप की बराबर। इसमें डालेंगे कुछ खड़े मसाले। तो लिया है ज़ीरा, हरी इलायची, बड़ी इलायची, लौंग, काली मिर्च और दालचीनी। मसालों को हम ऑयल के अंदर डाल देंगे और हल्का सा क्रैकल होने देंगे। यहाँ लिया मैंने दो मीडियम साइज़ की प्याज, इसको बारीक चॉप किया है। ऑमलेट कट काटते हैं ना, इस तरह से हमने कट किया है प्याज को। प्याज को हल्का सा इसको भूनेंगे ताकि इसका जो पानी होता है इसके अंदर वो ख़त्म हो जाए, इतना पकाएंगे हम प्याज को। इसमें डालेंगे हम अदरक लहसुन का पेस्ट। तो यह मैंने एक टेबल स्पून भर के डाला है अदरक लहसुन का पेस्ट। इसको भूनेंगे अच्छी तरह से ताकि इसकी जो कच्ची स्मेल है वो निकल जाए। साथ ही इसमें chicken डाल देंगे और chicken को अच्छी तरह मिक्स करेंगे प्याज और अदरक लहसुन के पेस्ट के साथ। जब तक इसका कलर चेंज होता है इतना हम इसको चलाएंगे अच्छी तरह से। यहाँ लिए मैंने दो टमाटर मीडियम साइज़ के, इनको भी बारीक कट किया है, इसको इसके साथ डाल देंगे और अच्छी तरह मिक्स करेंगे टमाटर को भी ताकि टमाटर हमारे जल्दी से सॉफ्ट हो जाएं। ये देखिए टमाटर अच्छी तरह सॉफ्ट हो चुके हैं। अब डालेंगे हम दही और मसाले, जो हमने पेस्ट बना के रखा था दही के साथ मसालों का, उसको डाल देंगे इसमें, मिक्स करेंगे। palak और chicken की रेसिपी खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगती है और बहुत ही अच्छी बनती है। इसको हम ढककर पकाएंगे 10 मिनट के लिए ताकि हमारा जो chicken है थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। देखिए chicken ने अच्छा पानी छोड़ा है, इसको हम थोड़ा ड्राई करेंगे। देखिए पानी को अच्छी तरह हमने ड्राई कर लिया है, इसने ऑयल भी छोड़ दिया है। इसको यहाँ भून लेंगे थोड़ा सा और इसको रख देंगे chicken को एक साइड। इतने हम palak को उबाल लेते हैं। तो palak को उबालने के लिए मैंने पानी रखा है कढ़ाई में, इसमें डाला थोड़ा सा नमक। नमक डालने से इसका कलर एकदम बरकरार रहेगा। तो palak को मैंने यहाँ ज़्यादा नहीं पकाना है, सिर्फ 2 से 3 मिनट के लिए पकाऊंगी।
तो पालक को मैं डिप करूँगी इसके अंदर, पानी के अंदर, ताकि पूरा पालक अच्छी तरह से पक जाए। पालक उबालने से क्या होता है, इसका जो थोड़ा सा कड़वापन होता है ना, वो निकल जाता है। और इसको बस दो से तीन मिनट पकाया मैंने पालक को, और इसको निकाल के ठंडे पानी से धो लेंगे, ताकि पालक का जो कलर है वो पूरी तरह ग्रीन ग्रीन सा रहे। तो chicken अच्छी तरह भुन चुका है, इसमें डालेंगे हम पालक। पालक को हल्का सा उबालने के बाद अगर उस पर ठंडा पानी डाल देते हैं तो उसका कलर वैसा ही रहता है, पालक काला नहीं पड़ता है। तो पालक को अच्छी तरह मिक्स करेंगे chicken के साथ और इसको भी ढककर पकाएंगे हम दस मिनट के लिए, ताकि हमारा जो पालक है वो अच्छी तरह सॉफ्ट हो जाए। ये देखें, पालक अच्छी तरह सॉफ्ट हो चुका है। थोड़ा सा और पकाएंगे इसे दो से तीन मिनट। तो यहाँ हमारा chicken palak पककर हो गया है तैयार। इसमें मैं डाल रही हूँ हाफ टेबल स्पून गरम मसाला, थोड़ी सी डालूंगी इसमें कसूरी मेथी। तो कसूरी मेथी को मैं वैसे ही डाल रही हूँ ताकि इससे अच्छी खुशबू और टेस्ट बढ़े इसका। दोनों चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स करेंगे। तो chicken palak बनकर हो गया तैयार। इसको यहाँ ढक देंगे। ढकने के मैं पाँच मिनट के बाद इसको सर्व करूँगी। तो तैयार है मेरा chicken palak, बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हुआ है। Video अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और एक बार ज़रूर ट्राई करें chicken palak की रेसिपी, बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हुई chicken palak की रेसिपी। मिलते हैं नेक्स्ट Video में।